कल है महाशिवरात्रि और महाशिवरात्रि के अवसर पर बहुत सारे लोग उपवास रखते हैं। तो आज हम ऐसी रेसिपी बनाएंगे जिसे आप उपवास में खा सको। तो आज हम बनाएंगे साबूदाना की खिचड़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, फटाफट से बन जाती है और टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें साबूदाना चाहिए। साबूदाना अच्छी क्वालिटी का होगा तो बहुत बढ़िया रहेगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है साबूदाना और इसे हम मेज़र करके लेंगे। मैं यहाँ पे चार लोगों के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की कटोरी ले ली है और इसी कटोरी से हम इसे मेज़र करेंगे। तो आपके घर में भी ऐसी कोई कटोरी हो तो आप इसे भी इसे मेज़र करके ले सकते हो। तो चलिए एक कटोरी भर के हमें साबूदाना लेना है और उसे इस तरह छलनी में ही डाल देंगे क्योंकि हमें इसे अच्छे से वॉश करना है। तो चलिए अब इसे अच्छे से धो लेते हैं। साबूदाना के ऊपर बहुत सारा स्टार्च होता है तो इसे अच्छे से धोना बहुत ही ज़रूरी है। दो से तीन बार इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। आप देख सकते हो कि इसके अंदर से बहुत सारा स्टार्च निकल गया है। तो इसी तरह इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो चलिए इसे मैंने वॉश कर लिया है। अब इसी बाउल में मैंने इसे डाल दिया है। अब इसके अंदर डाल देंगे दो कटोरी भर के पानी। जिस कटोरी से हमने साबूदाना मेज़र किया है वही कटोरी हमें लेनी है और दो कटोरी भर के इसके अंदर डाल देंगे पानी और इसे ढक के हम पाँच से छः घंटे के लिए रख देंगे। तो आप देख सकते हो कि पाँच से छः घंटे में सारा पानी एब्जॉर्ब हो चुका है और साबूदाना अच्छे से फूल गया है। इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी रह गया है तो इसे हम निकाल लेंगे। और अब इस तरह का एक मलमल का कपड़ा ले लेंगे और साबूदाना को इसके ऊपर डाल के फैला लेंगे। ऐसा करने से साबूदाना एकदम अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से सूख जाएंगे। तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए आलू। आलू आप बॉईल करके भी ले सकते हो और इस तरह कच्चे भी ले सकते हो। मुझे बॉयल आलू इतने पसंद नहीं है, कच्चे आलू से ये बहुत ही बढ़िया बनती है। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं कच्चे आलू। मैंने दो आलू लिए हैं और इन्हें इस तरह स्लाइस में कट कर लिया है। और अब इस स्लाइस में से हम आलू के छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह कट करने से आलू के हमें छोटे-छोटे पीसेस मिलते हैं और एक बराबर मिलते हैं, तो इसे पकने में भी आसानी रहती है, सारे साथ में पक जाते हैं। और इसे पकने में भी बहुत कम टाइम लगता है क्योंकि हमने इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है, तो ये फटाफट से पक जाएंगे। तो चलिए सारे आलू को मैंने कट कर लिया है और अब निकाल लिया है एक बाउल में। और अब इसे दो से तीन बार धो लेंगे क्योंकि आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है, तो इसे अच्छे से धो लेना है दो से तीन बार। और अब ले लेंगे तीन से चार मिर्च। मिर्च को हमें इस तरह कट कर लेना है। यहाँ पे हम लाल मिर्च का यूज़ नहीं करेंगे, मतलब कि लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पे हम हरी मिर्च से बनाने वाले हैं, तो मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे। और अब मैंने ले लिया है एक पैन। पैन के अंदर दो बड़े चम्मच भर के मैंने तेल डाल दिया है और दो मुट्ठी भर के मैंने मूंगफली डाल दी है। मूंगफली को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। मूंगफली थोड़ी सी फ्राई हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे काजू। काजू को यहाँ पे मैंने मीडियम पीसेस में कट करके लिया है। और अब काजू को भी फ्राई कर लेना है। दो से तीन मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और अब उसे निकाल लेंगे एक बर्तन में।
और अब तेल के अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के ज़ीरा और ज़ीरा फूट जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे आलू और उसके ऊपर डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने से आलू फटाफट से पक जाते हैं और इसे ढक के हम लो फ्लेम पे पकने देंगे तो चार से पाँच मिनट में अच्छे से पक जाएँगे। आलू को इस तरह तोड़ के चेक कर लेंगे, अगर इजीली टूट रहे हैं तो समझ लेना है पक गए हैं, अगर कच्चे हैं तो एक दो मिनट और पका लेंगे। चलिए अब आलू के अंदर जो तेल है उसी में हम और सामग्री डालेंगे। तो तेल को साइड में कर लेंगे और एक चम्मच भर के डालेंगे सौंफ, एक चम्मच तिल और थोड़ी सी किशमिश डालेंगे और उसे साइड में ही हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह किशमिश फूल जाए तो समझ लेना है ये रेडी है। तो चलिए अब आलू को इन सब के साथ मिक्स कर लेते हैं। तो आलू को इन सब के साथ मिक्स करने के बाद इसके अंदर डाल देंगे मिर्च जो हमने काट के रखी थी और आधी चम्मच जितनी हम डाल देंगे हल्दी। हल्दी डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आता है। और अब इसके अंदर डाल देंगे साबूदाना। तो आप देख सकते हो कि साबूदाना अच्छे से सूख गया है, इसका हर एक दाना अलग हो गया है। और अब डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हम थोड़ा संभाल के डालेंगे क्योंकि हमने आलू में भी डाला है। और अब दो चम्मच भर के डाल देंगे पीसी हुई चीनी, मूंगफली और काजू भी डाल देंगे और ऊपर से दो से तीन चम्मच भर के हम डाल देंगे नींबू का रस। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके इसे ढक के दो मिनट के लिए पकने देना है। एकदम लो फ्लेम पे इसे पका लेंगे और हमारी साबूदाना की खिचड़ी एकदम रेडी है। तो आप देख सकते हो कि साबूदाना अच्छे से पक गया है, एकदम ट्रांसलूशन हो गया है। तो ये देखिए इस तरह का ट्रांसलूशन हो जाना चाहिए साबूदाना, तो समझ लेना है हमारी खिचड़ी रेडी है। तो चलिए अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। तो चलिए अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इसे उपवास में तो खा ही सकते हो, लेकिन अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन करे तभी भी आप इसे बना के खा सकते हो। तो इसे मैंने सर्व कर लिया है एक प्लेट में और अब इसे ऐसे ही सर्व नहीं करेंगे, इसके ऊपर डालेंगे कुछ और जिससे ये और भी टेस्टी लगे। तो इसके ऊपर मैंने डाल दिया है फरारी चेवड़ा। चेवड़ा डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है, थोड़ा सा क्रिस्पीनेस ऐड हो जाता है, तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।